पीयो के वे भारत से मिलने के नारी लग रहे हैं पाकिस्तान का गंदा खेला खत्म होने वाला है रावल कोट में तरंगा लहराता देख शहबास एंड कमपनी को सोने नहीं दे रही है पीयो के से बरबर पाकिस्तानी सेना के भी पाफ उखट रहे हैं पाकिस्तान अब अपने जहर से खुद ही मर रहा है सुभक्ते लोग और सिसती आएं कब तक खामूश रहती हूँ खूट पड़ा है गुश्ण विरोध की जिंगारी अपने सबसे प्रखर रूप में प्रद्वले हूँ और सत्ता अत्याचार के अपने सबसे आखरी चरण में प्रूरता के नए किस्से गड़ रही है लखू लुखान हो गया है पाकिस्तान के कबसे वाला कश्पी हर गड़ी हर बहला हर कस्पा हर शहर पाकिस्तानी हुक्मरानों और वाज के खिलाब नारों से गुण रहा है ये जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है पाकिस्तान के खिलाब विरोद का परचम फैराने वाले ये कौन लोग है जिनहें जिना के पाकिस्तान में अब एक पल भी रहना खबूल नहीं है कौन है ये लोग जो मुलाजिमों के पुलिस सुवालों के फॉज के सामने सीना चोड़ा किये खड़े हैं चला सको तो चलाओ भोले उडा सको तो उडा तो दोप से पियोके के जलजले की एक एक तस्वीर आपको दिखाएंगे आगे आपको बताएंगे कि आवाम को कुचलती पाकिस्तानी आर्मी के बूटों का खौफ कैसे पियोके के जहन से हमेशा हमेशा के लिए दूर हो गया है नतीजा सामने है पुलिस आवाम को कुचल रही है और आवाम पुलिस को पूट रही चल रहा है पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में गुरिल्ला यद के हाला पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में विद्रो भड़क उठा है जनता पाकिस्तान की सरकार के खिलाब सड़कों पर उत्री हुई है प्रदर्शन कारियों और पुलिस के बीट जड़पे हो रही है इस जड़प में पाकिस्तानी पुलिस का एक सब इंस्पेक्टर मारा गया है प्रदर्शन कारी पुलिस स्वालों को पहाण से धकेल दे रहे है इसके अलाबा पुलिस कर्मियों को दोडा दोडा कर पीटने के वीडियो आए है पियोके की राजधानी मुजफराबाद में पुलिस का रिवाई के खिलाब हरताल की घोशना की गई है इस दोडान दुकाने बंद रही सामान ने जन जीवन अस्तिव्यस्त हो चुका है जम्मु कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमिटी की अपील पर पियोके में दुकान बंद और चक्का जाम हरताल की घोशना की गई थी पियोके के समाहने सिहंसा, मीरपोर, रावलपोर, खोईरटा, तत्तापानी और हट्टियन बाला इलाखों में विद्रोख शरम पर है मुझफराबाद में पुलिस ने प्रदर्शन कारियों पर आसू गैस के गोले छोड़े और पारिंग भी की पाकिस्तानी सरकार ने पियोके में धारा 144 लागों कर दी है इसके बावजूद सरकों पर हजारों लोग उतर आए हैं ऐसी भी तजवीरे आई हैं जिसमें देख रहा है कि पियोके की पुलिस लोगों पर निशाना लगागर बोली मार रही है विद्रोह की नई आग जो भड़की है उसका कारण समझे जम्मू कश्मीर जुएंट अवामी एक्शन कमीटी 11 माई को मुझफराबाद की ओर से लोग मार्च की योजना की घोशना की थी जेके जैक पियोके का एक अधिकार मंच है जो पाकिस्तान की ओर से भारी भरकम टैक्स का विरोध कर रहा है इस स्वक्त पियोके में आठे की कीमत भी आस्मान पर है यही नहीं विजली के बढ़े रेट लोगों को अंधेरे में जीने को मजबूर कर रहे हैं विद्रो भढ़के नहीं इसे देखते हुए पाकिस्तानी फौज की 6 प्लाटून पहले ही बुला ली गई थी मतलब जैनता की मांगों को सुनने की जगर उसका निदान करने की जगर पाकिस्तानी सरकार ने लोगों का विरोध को चलने की पहले से ही तैयारी कर ली थी लेकिन इस बीच सरकार और फौज ये भूल गई कि ये इसलामाबाद या कराची के भढ़के लोग नहीं है बलकि ये जबरन कबजा किये गए पाकिस्तान के इलाके के लोग में जिनके बीच गुसा 75 साल से परवान चड़ रहा है पिछले साल भी यही हुआ था लेकिन पाक्षी पार्टी एजेके पीपल्स पार्टी के अध्यक्ष चौधरी मुहमद ग्यासीन ने कहा कि प्रदर्शन कारियों की मांगे पूरी की जानी चाहिए उन्होंने सवाल किये गिलगत बाल्टेस्तान में गिहुं का अंटा और विजली सस्ती है तो एजेके में ये सस्त परिशद तक जा चुका है लेकिन ऐसा क्यूं हो रहा ये समझने के लिए एक बार फिर पीछे की तरफ चलते हैं में फूंक मारी पाकिस्तान से भेजे कबाईलियों ने वो एक के करके हिंसा के बूते कश्मीर के अलग-अलग हिस्सों को हतिया रहे थे इसलामाबाद के एसी कमरों में बैचकर आपाम के मूँ से रोटी छीनने की जो साजिश रची गई है उसके खिलाब प्योके में गोरिल्ला वार जैसे इस्थिती पैदा हो गई है विरोध का हुंकार भरते ताजा विद्रो में अब तक 90 से जादा लोग जखनी हो गए है लेकिन बावजूद इसके पाकिस्तान से आजादी के लिए अब भी सडकों पर सीना फुलाए हजारों खड़े है पाकिस्तानी फौज कितनों को मारेगी, कितनों को कुछ लेगी और कब तक ये दमन चक्र चलता रहेगा और इसे के साथ ही फिलहाल के लिए बुलिटन में इतना है